हमारी छोटी सी तीन गायों की गौशाला है और इसके प्रबंधन में भी हमें उतना ही मेहनत करना पड़ता है जितना कि बड़ी गौशाला के लिए। ये बछिया है, ये अभी दूध नहीं देती और जब भी आते हैं मेरे पास चली जाती है। सामने वाली जो गाय है वो दूध देती है और इस गाय के पेट में अभी बच्चा है। ये हफ़्ते दस दिन बाद ये भी दूध देने लगेगी। कोहरा भयंकर है, ठंड बढ़ रही है, मुँह से भाप निकल रहा है तो ऐसे में इनकी व्यवस्था तो करनी ही पड़ेगी, ठंड चाहे जितनी। ये पानी की व्यवस्था है इनके लिए। परंपरागत तरीके से पुराने बर्तनों में पानी रखा जा रहा है। यहाँ पे गोबर का भंडारण किया जा रहा है, जिसकी बहुत ही अच्छी पौष्टिक खाद बनती है। खेती के काम में आता है यह। पास में ही एक अमरूद का पेड़ है, जिसमें फल लगे हैं, फल पक भी रहे हैं, खाए भी जा रहे हैं। ये अमरूद के फल हैं, आप देख सकते हैं। और पके हुए अमरूद हम एक तो तोड़ ले रहे हैं। ये तैयार अमरूद है। देसी वैरायटी का लगभग पचास साल पुराना यह पेड़ है और प्रतिवर्ष फल देता है हम लोगों को। इसे कोई काटता नहीं पेड़ को। इसकी रक्षा हम इसलिए करते हैं क्योंकि यह हमें फल हमेशा देता रहता है और इसके फल की साइज़ भी अच्छी होती है, स्वाद भी अच्छा होता है। यह अमरूद के पेड़ में एक परजीवी पौधा पता नहीं कहाँ से आ गया है। इसको लोग कहते हैं हटा दीजिए, लेकिन हम इसको रखे हैं सिर्फ़ इसलिए कि यह वैरायटी देखी जा सके और आपको दिखाई जा सके। यह परजीवी पौधे के फूल हैं जो हमें तो नहीं ज्ञात है किस काम में आते हैं, लेकिन यह फूल देखने में बहुत सुंदर है। रेड कलर का होता है और हम इसे अभी आपको नज़दीक करके दिखाने वाले हैं। देखिए कितना सुंदर फूल है, अमरूद के पास ही है और यह इसी पेड़ में अपनी जड़ें बैठा करके ज़िंदा है, अमरूद से ही पूरा पोषण लेता है। ये देखिए इसके फूल कितने सुंदर हैं। ये गुच्छे में फूलते हैं और यहाँ इसकी मुख्य जड़ है। ये यहीं से ये अपना जुगाड़ बना के अमरूद से पोषण लेता है। इसकी जड़ें ज़मीन में नहीं हैं, लेकिन यह अमरूद का कुछ हिस्सा ले लेता है और फिर अमरूद कमज़ोर हो जाएगा, लेकिन इसकी चिंता नहीं, क्योंकि पता नहीं कौन सी कहाँ की वैरायटी है जो आ गई है, तो इसकी भी रक्षा करना हमारा फ़र्ज़ है। कोहरा बहुत भयंकर है, अपनी रक्षा करें, अपने लोगों को बचाने का प्रयास करें। जय हिंद साथियों। थोड़ा भटक गए थे, गौशाला के पास ही एक पेड़ था तो उसकी चर्चा होने लगी। ये हम गौशाला के लिए भूसा रखे हैं, जो अपनी गायों को खिलाते हैं। हम भूसे का स्टोर भी आपको दिखाने वाले हैं जो आगे रखा।